नमस्कार, amma ki thali में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं हरी मटर की निमोना। सर्दियों के मौसम में हरी मटर सभी को बहुत अच्छे लगते हैं। चाहे मटर पनीर हो या मटर पुलाव हो, किसी भी सब्जी में हरी मटर पड़ जाते हैं तो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। सर्दियों के मौसम में दाल तो सभी को अच्छे नहीं लगते हैं, इसलिए आज हम बनाने वाले हैं हरी मटर की निमोना, जो खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो आप एक बार इस तरीके से हरी मटर का निमोना जरूर बनाकर खाएं। तो चलिए हम शुरू करते हैं हरी मटर का निमोना बनाना। निमोना बनाने के लिए यहाँ पर हमने सात सौ ग्राम हरी मटर लिया है, दो कच्चा आलू, इसका छिलका निकाल कर पानी से साफ कर लिया है। यहाँ पर थोड़ा सा धनिया की पत्ती इस तरीके से लिया है, थोड़ा सा हरे लहसुन की पत्ती, दो बड़े चम्मच सरसों का तेल, एक चौथाई छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच देसी घी। यहाँ पर हमने तीन कोहड़ौरी लिया है, जिसे लोग बरी कहते हैं। तीन हरी मिर्च दो भागों में काट लिया है, एक छोटी चम्मच नमक स्वाद के अनुसार। यहाँ पानी लिया है निमोना बनाने के लिए। सबसे पहले हम हरी मटर को छीलेंगे। ये हरी मटर हमने मार्केट से एकदम ताजे लिए हैं, इसके दाने खाने में बहुत मीठे हैं। अगर हरी मटर एकदम ताजे और मीठे रहते हैं तो निमोना खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। यहाँ हमने एक एक करके सारे मटर के दाने छील लिए हैं। अब आलू को हम छोटे छोटे पीस में काट लेते हैं। इस तरीके से हमने आलू छोटे छोटे पीस में काट लिए हैं। अब हरी मटर को हम पानी से साफ करेंगे। अब इस छन्नी में हरी मटर को निकाल लेते हैं, जिससे इसका पानी नीचे से निकल जाए। हरी मटर को हमने अच्छे से पानी साफ कर लिए हैं। इसका एक्स्ट्रा पानी पतीले में निकल गया है। अब इस थाली में हम मटर को निकाल लेते हैं। अब आलू को छोटे छोटे पीस में काटने के बाद एक बार पानी से और साफ कर लेते हैं। आलू को भी हमने पानी से साफ कर लिए हैं। अब मटर को हम सिल पर पीसेंगे। मटर में हम पानी नहीं डालेंगे, सूखा ही पीसेंगे और इसे हम बहुत महीन नहीं पीसेंगे, थोड़ा मोटा ही पीसेंगे। आप चाहें तो इसे बिना पानी के मिक्सर में पीस सकते हैं। अगर आपके घर में सील है तो सील पर पीस कर निमोना बनाएं, इसका टेस्ट और अच्छा लगता है।
इस तरीके से हमने बिना पानी के मटर पीस लिया है। अब इस थाली में निकाल लेते हैं। ये हरी मटर को हमने पीस कर थाली में निकाल लिए हैं। अब इसी सिल पर धनिया पत्ती, हरे लहसुन की पत्ती और हरी मिर्च को पीस लेते हैं। पहले हम धनिया पत्ती को पीसेंगे। इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीसेंगे। ये धनिया पत्ती हमने पीस लिया है, इस कटोरे में निकाल लेते हैं। अब सिल पर हम हरी मिर्च और लहसुन की पत्ती पीसेंगे। लहसुन की पत्ती हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीसेंगे। निमोना यूपी में बहुत फेमस है, इसलिए हम यूपी स्टाइल में बना रहे हैं। ये हमने हरी मिर्च, हरे लहसुन को पीस लिया है। अब इसको भी इसी कटोरी में निकाल लेते हैं। अब हम निमोना को बनाएंगे। निमोना बनाने के लिए हमने एक कढ़ाई लिया है। गैस को ऑन करेंगे और कढ़ाई में तेल डालकर हल्का गर्म करेंगे। तेल हमारे गर्म हो चुके हैं। अब इसमें डालेंगे बरी। अगर आपके घर में बरी नहीं है तो आप जीरा का तड़का लगाएं। अगर आपके घर में बरी है तो बरी निमोना में जरूर डालें, क्योंकि बरी निमोना के साथ खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। गैस को हम मीडियम में रखेंगे। ये बरी हमारे भुन गए हैं। अब इसमें पीसा हुआ मटर और आलू साथ में डालेंगे। अब इसको हम दस मिनट तक भुनेंगे, जिससे मटर का कच्चापन निकल जाए। और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे, चलाना नहीं छोड़ेंगे। अगर हम चलाना छोड़ देंगे तो नीचे से जल जाएंगे, ऊपर से कच्चे रह जाएंगे। गैस को हम मीडियम में रखेंगे।
ये मटर और आलू को हमने दस मिनट तक भून लिया है, इसका कच्चापन निकल गया है। अब मटर और आलू को इस तरीके से किनारे करके बीच में जगह बनाएंगे। अब इसमें हम पिसा हुआ धनिया, लहसुन, हरी मिर्च को डालेंगे, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, नमक स्वाद के अनुसार। इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देते हैं। अब इसको हम दस मिनट तक भूनकर मसाले को पकाएंगे। ये निमोना हमने सूखा मसाला हल्का डाला है, क्योंकि निमोना में सूखे मसाला ज़्यादा अच्छे नहीं लगते। अगर आप सूखा मसाला ज़्यादा खाना चाहते हैं तो मसाला बढ़ा सकते हैं। इसे हम लगातार चलाकर भुनेंगे, जिससे इसका पानी सूख जाए, मसाले पक जाएं। ये मसाले को हमने मटर और आलू में अच्छी तरीके से मिलाकर भून लिया है। इसका पानी सूख गया है और मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें हम डेढ़ कप पानी डालेंगे। अब पानी हम अच्छे से मिला लेते हैं। यहाँ पर हमने डेढ़ कप पानी डाला है। अगर आप निमोना और पतला बनाना चाहते हैं तो पानी और डाल सकते हैं, और अगर आप गाढ़ा निमोना खाना पसंद करते हैं तो पानी एक कप डालें। पानी को निमोना हमने अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब इसे ढक कर दस मिनट तक धीमी आंच पकाएंगे। दस मिनट हमारे हो चुके हैं। अब ढक्कन हटाकर निमोना को चेक कर लेते हैं। अब हम आलू को चेक कर लेते हैं। ये आप देख सकते हैं आलू हमारे एकदम पककर तैयार हो चुके हैं। निमोना हमारे एकदम बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। अब इस बर्तन में हम निमोना को निकाल लेते हैं। ये हमारे निमोना में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत अच्छे निमोना बने हैं। ये हमने निमोना को इस बर्तन में निकाल लिया है। अब निमोना में हम ऊपर से देसी घी मिला देते हैं।
ये आप देख सकते हैं हमारे निमोना इस तरीके से बनकर तैयार हो चुके हैं। इस तरीके से हमने हरी मटर का निमोना बनाया है। सर्दियों का मौसम चल रहा है, हरी मटर मार्केट में ताजे मिल रहे हैं, तो आप भी इस तरीके से अपने घर पर हरी मटर का निमोना जरूर बनाकर खाएं। आप इसे चावल के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। अगर आज का वीडियो हमारा आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।